कि अच्छों इस टार्ट करते हैं क्वेश्चन नमर सेवेंटी फॉर्स है 74 देखिए दिया हुआ है 10% NaOH 10% NaOH देने का मतलब है कि एक प्रकार से डाइलूट NaOH बोला जाला है ठीक है और डाइलूट NaOH के प्रजन्स में कोई एक A-Reactant है और उससे आपको ये प्रोड़क्ट मिला है काता है ये बताइए कौन सा हुगा तो देखिए बच्चों यहाँ पर जो है इसमें हम लोग रेट्रो एल्डोल कंडेन्सेशन करके भी प्रोड़क्ट को पहचान सकते हैं उसका तरीका क्या होता है उसका तरीका ये होता है कि जहां पर कीटोन बना हुआ है जहां पर कीटोन बना हुआ है ठीक है उसके ठीक बगल वाला कारवन जो होता है बच्चों वो होता है अलफा और उसके बाद जहां पर O-H लगा हुआ है वो है बीटा क्या है वो है बीटा समझ गे बात को तो basically क्या हुआ होगा हुआ ये होगा कि यहाँ पर जो है ने रहा होगा carbonine ठीक है यहाँ पर चलि मैं एक बार mechanism से समझाता हूँ इसका answer जो है correct answer D है पहले मैं आपको एक बार solve करकर बताता हूँ फिर shortcut trick बताऊँ यह देखे बच्चो माइनस बनेगा ये क्या करेगा इसके दूसरे मोल है ने इसके दूसरे मोल पर ये CH2 माइनस का क्या होगा बच्चों attack होगा और attack होगा तो ये वाला खुल जाएगा O- के रूप में और finally यही convert हो जाएगा OH के रूप में तो यही बात में बोल रहा था तो ये दिया हुआ है तो आप सवाल उठता है क्या करें तो आपको करना कुछ भी नहीं है अलफा और बीटा को पर तोरिए और ये जो बीटा पर जो OH लगा हुआ है बेसिकली आपको क्या करना है यहां से इस बोन को तोर कर और इस OH को आपको C double bond O में convert कर देना है तो जैसे ही आप C double bond O में convert करेंगे देखें पीएच सी ओ सी ओ सी एस त्री और पीएच सी ओ सी ओ सी ओ सी दिख रहा है ठीक है तो आपको जो अप्शन मड़ी दिख जाएगा ठीक है चली क्वेस्टन नमर् सेवेंटी फाइब बात करें यह नहीं हो सकता ठीक है यह देखें क्या है यह देखें इसके ठीक बगल वाला कार्बन क्या है अलफा C double bond होके ठीक बगल वाला कार्बन क्या है अलफा और अलफा पर ही OH लगा हुआ है तो यह अलफा हाइड्रोक्सी की टोन है यह भी नहीं हो सकता तो हर मेंसा क्या दिया मैंने ट्रिक बताए आपको बीटा हाइड्रोक्सी कीटोन बनाता है एल्डोल कंडेंसेशन से समझगे बात को चली क्वेशन नमबर 76 देखते हैं 76 में बच्चों देखें आपर दिया हुआ है कीटोन ठीक है और यह जो एने ओएच है यह क्या करेगा सी डबल बॉन्ड ओके ठीक बगल वाला कार्बन है स्पी 3 कार्बन जिसके पास एजडिक हाइड्रोजन है यह ओएच माइनस क्या करेगा यहां से हाइड्रोजन को निकाल जैसे निकालेगा बनाएगा कार्बन आइन और यही कार्बन आइन क्या करेगा इस वाले कार्बन पर एटेक करेगा और जब एटेक होगा तो यह यहां से खुल जाएगा ठीक है और खुलेगा तो क्या बनाएगा ओएच बनाएगा तो अब चलिए लिखते हैं इसको क्या पी-एच, सी और ये सी पर लगा हुआ जो ओम डवल बॉन्ड है, ये ओएच में कंवर्ट हो गया, एटेक कौन किया, साइकलो पेंटेन, तो साइकलो पेंटेन रिंग एक हमें बना लेना है इस तरह से, ये बना लिया, जहां से एटेक हुआ है, उसके ठीक बगल में क्या है, स हिटिंग भी किया हुआ है, ठीक है? हिटिंग भी किया हुआ है, तो एटोल के बाद कंदेन सेशन रियक्षन में क्या होता है, कि यहां पर H2O निकलेगा, करने को लादा डिहाइडरेशन हो जाएगा, खैसे? तो अलफा बीटा से, तो अलफा से आपको हाइडरोजन निकाल जब आप निकालेंगे तो यहाँ पर आपको इस तरह से अलकीन बनता हुआ दिखेगा तो जो फाइनल प्रोड़क्ट होगा उसमें क्या है बेंजीन रिंग से कारवन डवल बोन और साइक्लो पेंटेन तो देखिए यहाँ पर यह उप्शन नमबर सी करेक्ट आंसर है क्वेशन नमबर 77 कता है वाट इस दा मेजर प्रोड़क्ट ऑफ फोलोइंग रियक्शन ठीक है वाई वाली बात है अलडोल ही होना है यहाँ पर तो यह देखिए जो ओएच माइनस है बच्चों यह ओएच माइनस क्या करेगा यह ओएच माइनस क्या करेगा सबसे पर हाँ पर यह बहुत ही इंट्रेस्टिंग और इंपॉर्टेंट रियक्शन होने वाला है अगर आप कारवेनाय नहीं हाँ पर बनाते हैं तो आप एटेक यहाँ पर करेंगे ठीक है तो वह इसी स्थिति में रिंग कितने मेंबर का बनेगा यह देखना होगा यह देखिए वन नमबर और पॉसिबल प्रोड़क्ट बोलता है तब तो इसके बहुत सारे प्रोड़क्ट मिल जाते हैं समझ में आई बात लेकिन यहाँ पर क्या बोला है हमसे मेजर प्रोड़क्ट बोला है तो हर में साथ यहां रखिए जब भी साइकलाइजेशन होता है तो साइकलाइज को favor करता है five member या six member ring कौन favor करता है five member या six member ring तो आप देखिए यहां से तो hydrogen ने निकालेंगे अब यहां से hydrogen निकालेंगे और यहां carbonine बनेगा देखिए यह one, यह two, यह three, यह four और यह five ठीक है तो यह carbonine सीधा इस carbon पर attack करेगा यह O- के रूप में खुलेगा और five member का ring बन तो five member का ring बच्चों देखिए इसमें नहीं बना हुआ है इसमें बना हुआ है और इसमें बना हुआ है ठीक है आपको क्या करना है इस तरह से एक five member का ring बना लेना है बना लिया अच्छा जहां पर attack हुआ था यह वाला carbon देखिए यह हमारा था five member यह था four, यह था three, यह था two और यह था 1 था ना अब 5 वाले पर ही देखिए यहां पर क्या आया था OH आया था O- के रूप में खुलेगा OH में कंवर्ट हो जाएगा अब यह जो 1 है इस 1 में देखिए बच्चों इस तरह से एक AC टोन यहां पर लगा हुआ है और ऐसा AC टोन देखिए आपको केवल ओप्सन नमर D में देखने को मिला है लेकिन अभी भी हमें पूरा प्रोटेक्ट में नहीं मिला है अब इसके बाद क्या होगा जैसे हम इसका हीटिंग करेंगे तो देखिए यहां पर क्या है जहां से attack हुआ है वो alpha position ठीक है जहां पर OH लगा हुआ है बीटा तब यहां से हम क्या करेंगे hydrogen निकालेंगे यहां से OH निकालेंगे और यहीं पर alkenne बना देखिए जैसा कि आपको option number D में देख रहा है ठीक है question number 78 में बच्चों काता है which of the following is not the product of the intramolecular aldol condensation ठीक है intramolecular aldol condensation पहचानने का बहुत simple सा तरीका है जहां पर alkenne बना हुआ है अभी अभी मैंने आपको बताया था पिछले reaction में कि पहले क्या होता है aldol बनता है और फिर जब हम उसका hitting कर देते हैं तो alkenne बनता है बनता है अब देखे अलकीन से हमें पहचानना है कि किसमें intramolecular attack हुआ है intramolecular देखें intramolecular हमें पहचानना है तो इसका बहुत simple सा तरीका है उसमें क्या है कि जब compound alkenne से इसको हम लोग बोलेंगे retro aldol काने का प्रोडक्ट हमें दिया गया है अब उससे हमें कार्बोनिल कंपाउंड पहचानना है तो intramolecular aldol condensation कैसे compound में होता है ऐसा compound जिसमें दो-दो कार्बोनिल कार्बोनिल गुरूप बने हुए होते है ठीक है और यदि दो compound हमें अलग-अलग type का मिल रहा है तो फिर उसमें intra नहीं होगा फिर उसमें intermolecular होगा cross aldol product मिलता है समझगे बात को तो intramolecular aldol condensation के लिए क्या होना चाहिए जब हम alkenne से जब हम alkenne से carbonil compound बनाएंगे retro aldol reverse aldol करके तब वह इसी श्तिति में जो compound मिलेगा उसमें खास बात होनी चाहिए कि दो-दो carbonil ग्रूप जो है compound के अंदर मौझूद होनी चाहिए एक एक के अंदर मौझूद होनी चाहिए तो देखिए बच्चों यहां से आपको क्या करना है retro aldol के लिए मतलब alkenne system से carbonil बनाना हो तो आपको यहां से bond को तोर देना है जिस तरफ c double bond o लगा हुआ है वहाँ पर तो आपको hydrogen लगा देना है और दूसरे तरफ जो है आपको c double bond o लगा देना है तो देखिए यह compound मिल गया इसमें भी आप bond को तोर देजिए इधर आपको hydrogen लगाना है और इधर आपको लगा देना है c double bond o तो यह देखिए यह compound मिल रहा है 1,2,3,4,5,6,6 carbon का एक compound है जिसमें एक carbonil group यहां पर है और एक carbonil group यहां पर है इसमें बच्चों देखिए जब यहां से यह देखिए c h2 है जब आप यहां से bond को तोरेंगे तो c double bond o यहां पर है तो यहां पर तो लगेगा hydrogen और इधर लगेगा c h2 अब आप गवर से देखिए आपको दो different compound मिल रहा है एक compound तो मिल रहा है इस तरह से benzene के साथ cyclo exanone और दूसरा मिल रहा है बच्चो formal dehyde तो दो different compound मिले न दो different carbonil compound मि नहीं दे सकता है intramolecular condensation reaction नहीं कर सकता है ठीक है चाउथा कर सकता है कि इसे यहां से bond को तोर यह और इधर जो है आपको hydrogen लगा देना और यहां पर c double bond o लगा देना है तो देखिए एक ही compound के अंदर 2 carbonil compound 2 carbonil group मौझूद है तो जब किसी compound के अंदर 2 carbonil group मौझूद होता है त तो वहां पर वो क्या करेगा एटेक करता है ठीक है तो option number C इसका correct answer question number 79 79 देखिए बच्चों यह भी एक अच्छा question है इसमें क्या है कि प्रकार से symmetrical देखिए यहां पर 1,2,3 तीसरे नंबर पर ketone है और इधर भी देखिए 1,2,3 पर तीसरे पर ketone है बस आपको यह सोचना है कि cyclization यहां पर देखिए NaOH दिया हुआ है और चुकि एक ही compound में दो-दो carbonil group मौझूद है तो इसका मतलब intra-molecular aldol होगा ठीक है अभी मैंने बताया था आपको और एक बात और cyclization हमेशा जो है क्या होता है 5 या 6 member ring को favor करता है ठीक है तो जहें देखिए आपर A, B, C और D दिया हो चार दिया हुआ है तो यह 3 member और यह 3 member तो होगा तो C और D क्यों? cyclization हमेशा 5 या 6 member ring को favor करता है देखिए अब क्या होने वाला है बच्चों यह जो C double bond O है यह जो OH-base है यह क्या करेगा यहां से इस वाले carbon से hydrogen को निकालेगा ठीक है तो जैसे यहां से hydrogen को निकालेगा बच्चों तो यह carbonine बनेगा अब यह carbonine attack करेगा तो 1,2,3,4 और 5 ठीक है तो कुल मिलाकर 5 member का ring बनेगा तो क्या बनेगा मैं आपको समझा देता हूँ सबसे पहला number इस तरह से आपको 5 member का ring बना लेना है इस पर आपको numbering भी कर लेना है 1,2,3,4,5 आप देखिए बच्चों 1 पर क्या है एक methyl दिख रहा है 2 पर क्या minus और फिर बाद में यह OH में convert हो जाएगा तो देखिए यह OH में convert हो गया अब यह जो 5 है इसी पर देखिए बच्चों आप गौर से तो एक इथाईल भी है 5 पर सीड़ बोंड हो था जो OH में convert हुआ और यहाई पर एक इथाईल भी तो है अब जब हम इसका क्या करेंगे heating करे और उसके ठीक बगल वाला पोजिशन जहांपर hydrogen है यह हो गया बीटा है तो हमें क्या करना है यहां से OH और यहां से hydrogen को निकालना और इस तरह से double bone बना देना है ठीक है तो जैसे double bone बनाएंगे बच्चों तो मैं एक fresh structure बना देता हूँ यहां पर देखिए आपको इस तरह से ethyl देख रहा है यहां double bone देख रहा है यहां ethyl देख रहा है यहां पर C double bone O देख रहा है ठीक है और यह structure आपको cable C में देख रहा है जैसा कि answer D होगा ओके अब आपके दिमाग में दो बात आएगा कि सर यह three member क्योंने हुआ और three member जड़ा एक बार बना कर बताईए कैसे ब निकले तो hydrogen अगर यहां से निकलेगा तो देखिए यह अब यहां से इस carbonil पर carbonion बनाया और इस वाले carbonil पर attack करेगा तो one two three तो देखिए जब यह इसके उपर attack करेगा तो three member का ring भी बनेगा लेकिन इसके अंदर angle strain इतना जादा होगा कि यह वाला product नहीं बनेगा वैसे भी म ही देखेंगे dilute koh d दिया हुआ है ठीक है dilute koh d दिया हुआ है बच्चों c double bond हो के ठीक बगल में hydrogen मौजूद तो यह oh minus क्या करेगा सबसे पहले नंबर यहां से इस hydrogen को उठाएगा जैसे उठाएगा तो बनेगा carbonion यह carbonion क्या करेगा बच्चों इस cyclopentanon का जो दूसरा mole हो काने का मतलब देखें क्या हो रहा है समझिए इस तरह से cyclopentanon जो है बच्चों यहां पर double bond और यह वाला जो है दूसरे वाले एक और cyclopentanon चली बना लेते हैं इस तरह से बना लिया हमने जहां पर attack हुआ हुआ ही पर देखें OH दिख रहा है आपको दिख रहा है क्या जहां हेलोल कंडेंसेशन में देखें हीटिंग दिया हुआ भी है तो हीटिंग करेंगे तो यहां से OH और यहां से हाइड्रोजन निकाल देना है जैसे निकाल लेंगे तो बताईए यहां पर आपको क्या दिखेंगा double bond मनता हुआ दिखेंगा तो option no.20 इसका correct answer हो जाएगा ठीक है question no.81 81 में बच्चों देखें यहां पर दिया हुआ है NaOH दिया हुआ है H2O है डाइलूट सिस्टम है बाद में हिटिंग किया हुआ है 99% प्रोड़क्ट मिला है बोलता है बताईए कौन सा होगा Simple सी बाद है बच्चों यहां पर देखें जो कार्वोनील है इस कार्वोनील के पास क्या alpha hydrogen है नहीं है ठीक है करने को लग इसके ठीक बगल में क्या SP3 carbon है जिसके पास hydrogen है नहीं है इसके पास है तो सबसे प्रहन बढ़िए OH- क्या करेगा यह OH- क्या करेगा यहां से hydrogen को निकालेगा carbon 9 बनाएगा फिर यही वाला carbon 9 जो है इस वाले carbon 9 पर एटेक करेगा और यहां से यह वाला bond खुल जाएगा O- के रूप में और O- के रूप में खुलेगा तो यही वाला फिर बाद में क्या बनेगा OH भी बन जाएगा ठीक है चलिए तो क्या हुआ समझते है pH C double bond O और यह CH2 ने एटेक किया किस पर एटेक किया कारबोनिल पर यह कारबोनिल किस में कनवर्ट हो गया OH में फिर यहां से क्या हो गया बच्चों इस तरह से देखे एक ring है और ring के उपर जो है NO2 ग्रूप लगा हुआ है अब यह अलफा पोजिशन है और यह बीटा पोजिशन है जब हम इसका हीटिंग करेंगे तो हीटिंग करेंगे तो यहां से OH और यहां से निकालना हाइड्रोजन और यहां पर बना देना है double bond और जैसा कि आपको option number C में product दिख रहा है समझ में आई बात चलिए question number 82 में हम बात करेंगे 82 में बच्चों दिया हुआ है OH- तो OH- क्या करेंगा देखे आपर ज्यां से देखे बहुत ही confusing type का है थोड़ा इसमें क्या है बच्चों C double bond O के ठीक बगल वाला carbon ये है ना कि ये है ठीक है काने का हम लोग हाइड्रोजन जब निकाला जाएगा तो ये OH- क्या करेगा यहां से हाइड्रोजन निकालेगा और यहीं पर anion बनाएगा ये सबसे important बात है जबकि जल्दवाजी में यहां से भी आप हाइड्रोजन निकाल के carbon 9 बना सकते हो जबकि गलत आंसर दे सकता है ठीक है और यहां पर दिया हुआ भी है खैर तो कहने का हम लोग है यहां पर जो है इस वाले पर carbon 9 बना अब यहीं वाला carbon 9 क्या करेगा इसके दूसरे मोल इसके दूसरे मोल पर एटेक करेगा ठीक है यहां पर इस carbon पर एटेक होगा एटेक होगा यह वाला bond खुलेगा O- के रूप में बाद में यह OH में convert हो जाएगा चलिए तो अब ज़रा हम लोग product पहचानते हैं कि क्या बना है ठीक है हीटिंग वीटिंग नहीं किया हुआ है तो केवल LDOL product हम से पूछा है तो हमें करना क्या है बच्चों इस तरह से एक cyclohexane cyclohexane पर यहां पर देखिए एक CHO group लगा हुआ है और यहां से हमें क्या करना है CH और इधर OH कर देना है ठीक है यहां CH हो गया और इधर जो है इस तरह से ऐसा बना देना है ठीक है अब ऐसा देखिए पहचान ही कहां पर देख रहा है आपको देखिए हमें देख रहा है ऐसा product CHOH हाँ ठीक है option number B में देख रहा है देखिए कैसे cycloxane इस वाले carbon पर देखिए क्या है निकला हुआ है carbonine बना AC double bond O रहा होगा इसके उपर attack हुआ और यही OH में convert होगा ठीक है तो option number B इसका correct answer है चली question number 83 में हम लोग बात करें question number 83 में बच्चों यह दिया हुआ है excess amount में दिया हुआ है तो यह OH माइनस क्या करेगा सोचिए यह OH माइनस सबसे पहला number यहाँ से hydrogen निकालेगा क्या हूँ C double bond O के ठीक बगल वाले carbon पर alpha hydrogen मोजूद है तो सबसे पहला number क्या करेगा carbonine बनाएगा carbonine बनेगा तो बच्चों यह क्या करेगा इसके उपर attack करेगा ठीक है अब इसके उपर जब attack करेगा तो CH3 CH और उसके बाद जो है यहाँ पर हो जाएगा CH double bond O और जब इसके उपर attack करेगा बच्चों तो यह वाला bond खुलेगा O माइनस और फिर बाद में यही convert हो जाएगा किस में तो CH2 OH में convert हो जाएगा अब देखिए ध्यान से सुनिएगा यहाँ पर access जो दिया हुआ है तो इसका मतलब यह है कि OH माइनस बेस के परज़न देखिए आँ पर अभी अलफा हीड्रोजन मौझूद है तो एक बार और reaction होना चाहिए लेकिन इस तरह के question मैंने एक बार पहले भी बताया थे मैंने यह बताया था कि कि CH2 के ठीक बगल वाले कारवन पर ठीक बगल वाले कारवन पर अलफा हीड्रोजन मौझूद हो ठीक है लेकिन अगर वो हाइड्रोजन जो है crowded होता है crowded का मतलब जैसा कि अभी आपको दिख रहा है एक question मैंने और भी कराया था ऐसा ही ऐसा था ठीक है और मैंने बोला था कि यह जो reaction है यह एलडोल नहीं करता है यह आपको कैनी जारू प्रोड़क्ट देता है वो इसलिए क्योंकि basically क्या होता है कि जब हम यहाँ पर carbonine बनाते है तो यह 3 degree का carbonine crowded है ठीक है तो crowded होने के कारण जो है crowded होने के कारण जो है इसका carbonine कम stable होता है पहला नंबर दूसरा नंबर कि इससे मिलने वाला जो अलडोल प्रोड़क्ट होता है वो आपको major amount में नहीं मिलता है तो इसलिए यहाँ पर alpha hydrogen मौझूद होते हुए भी यह क्या करता है अलडोल ना करके कहिनी जारू करता है तो एक बार तो यहाँ पर reaction हो जाएगा लेकिन एक बार जैसे ही CH2OH यहाँ पर जूरेगा तो यहाँ पर crowding आ गया तो अब इसके पास देखे हैं आपर alpha hydrogen मौझूद है लेकिन एलडोल नहीं हो पाएगा समझगे बात को तो यही वारा जो product हमने बनाया यही इसका major product होगा चलिए पहचानते हैं कहाँ पर दिख रहा है तो option number D में दिख रहा है ठीक है question number 84 which of the following aldehyde does not undergo the aldol addition with mixed with the base कता है simple सी बात है aldol के इसमें नहीं होगा तो देखें aldol के लिए क्या condition होता है aldol के लिए carbonil compound का होना जरूरी है carbonil compound के ठीक बगल वाले carbon per sp3 carbon per alpha hydrogen का होना जरूरी है तो यहाँ पर देखें बच्चों carbonil के ठीक बगल वाले में hydrogen मौझूद यानि कि यह 3-3 aldol देंगे जबकि यह यहाँ पर देखें इसके ठीक बगल वाले sp3 carbon पढ़ा है sp3 carbon ही नहीं है यह की carbon इसके पास ठीक है तो यह aldol नहीं देगा यह क्या देगा कहिनी जारो देगा चली question number 85 85 में बच्चों देखें CHO के ठीक बगल में क्या sp3 carbon देख रहा है ना तो यहाँ पर देख रहा है और ना तो नीचे देख रहा है तो जैसे sp3 carbon नहीं देख रहा है तो उसके पास hydrogen भी नहीं है तो कहने का मतलब यहाँ है कि एक बात है हो गया कि यहाँ पर एलडोल reaction नहीं होगा क्या होगा एलडोल reaction नहीं होगा तो एलडोल नहीं होगा तो क्या होगा कहनी जारो होगा एलडोल नहीं होगा तो कहनी जारो होता और कहनी जारो में क्या होता है बच्चों एक CHO तो ऑक्सिडाइज होता है और एक CH हो क्या होता है, reduce होता है, समझ के बात को, तो आपको करना कुछ भी नहीं है, यहां से C double bond OH में एक को convert कर देना है, और एक को आपको convert कर देना है, CH to OH में convert कर देना है, ठीक है, फिर उसके बाद acidic medium में, जैसे ही हम इसका dehydration करेंगे, ध्यान से सुनिएगा, जैसे ही हम acidic medium हमें इसका dehydration करेंगे, ठीक है, hitting करेंगे, तो यह dehydrate हो जाता है, H2O यहां से निकलेगा, तो H2O कैसे निकलेगा, तो यह जो COH है, इसका COH से निकलेगा OH, और यह जो CH2OH है, इससे निकलेगा बच्चों, hydrogen, और इस oxygen को हमें connect कर देना है, इस वाले कार्वोनील से, समझ में बात, तो देखे, क्या होने वाला है, मैं आपको समझाओ, देखे, इसका option number, एक correct answer है, कैसे, तो देखे, यहां पर बच्चों पहले क्या था, पता है, यहीं पर था C double bone OH, और यहां पर था OH, ठीक है, तो हमने अभी आपको जो सिखा है, उसमें मैंने बोला कि यहां से OH, और यहां से hydrogen निकालना है, तो इसका उलगा देखिया oxygen बच गया, और यही oxygen इस carbonil पर attack किया, ठीक है, और attack करके इस तरह से cyclization करके, और आपको यह product मिल गया, ठीक है, तो यह भी एक परकार से intramolecular canisaro reaction पर based था, कैसा था, intramolecular canisaro reaction पर based question था, ठीक है, तो इस वीडियो में हम ल नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं,